Alright, namaste to all of you and I welcome you in the series of the research methodology. Last time जो हम टॉपिक देख रहे थे वो था आपका types of research. Types of research research में सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसी वजह से मैं इस पर ज़्यादा एम्फेसिस कर रही थी। मैंने आपको जितने भी टाइप्स थे उसको मैंने डिटेल में पढ़ाया है, मैंने उनके बीच में कनेक्शन ड्रॉ किया है, मैंने दिखाया है कि inductive, deductive, post positivism, positivism, objective, subjective के बीच में क्या लिंक है, ये मैंने आपको ड्रॉ करके समझाया है। और फिर उसके बाद जब मैंने आपको एक्सपेरिमेंटल research पढ़ाया था तो मैंने बताया था कि वेरिएबल समझना कितना इंपॉर्टेंट है जब भी आप एक्सपेरिमेंटल research को पढ़ोगे तो। तो उसी केस में मैंने आपको इंडिपेंडेंट वेरिएबल, डिपेंडेंट वेरिएबल के बारे में बताया था। प्लस मैंने आपको ये भी बताया था कि जब भी आप वेरिएबल को पढ़ो तो उसमें आपको अलग-अलग तरह के वेरिएबल देखने को मिलेंगे, जैसे डमी वेरिएबल्स या फिर आपको वैसे वेरिएबल, नॉमिनल वेरिएबल क्या होते हैं। तो इसी कोर्स में हमने स्केल्स भी देख लिए थे। और फिर उसके बाद जब एक्सपेरिमेंटल वेरिएबल हमने देख लिया था, एक्सपेरिमेंटल research हमने देख लिया था, तो हमने descriptive, exploratory, explanatory types of research भी देखा था। और फिर उसके बाद आज हम क्या करने वाले हैं, क्योंकि मैंने आपको कल बहुत शॉर्ट में इन सब के बारे में बताया था, आज मैं चाहती हूँ कि आपको उनकी सारी जिस्ट आपके सामने रखूं। जब आप एग्जाम में जा रहे हो, आपको हड़बड़ी हो, तो आपको सारे टाइप फिर से ना पढ़ना पड़े, सिर्फ जिस्ट से ही आपकी क्या हो, आपकी रिविजन हो जाए। प्लस आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम we are moving toward the steps of research. आज हम steps of research के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि आप देखिए research methodology में ये आपका पूरा सिलेबस दे रखा है। और जहां तक न्यू पैटर्न की बात है कि नया सिलेबस हो सकता है चेंज हो, हमने इतना सारा कवर कर लिया है research methodology में कि सारी टॉपिक यहाँ पे अलाइन होगी। तो अगर न्यू, न्यू सिलेबस आता भी है तो इससे ज़्यादा बियॉन्ड कुछ नहीं आएगा, क्योंकि हमने, मैंने पहले ही डिस्कशन किया है कि this is not the syllabus from the K V S Madan, this is from the C R Kothari की बुक, जो कि research के लिए एक ऑथेंटिक और एक स्टैंडर्ड बुक मानी जाती है। तो हम वहां से टॉपिक को कवर कर रहे हैं। तो अगर मान लीजिए कुछ टॉपिक, जैसे अभी न्यूली एडेड टॉपिक है आईसीटी इन research, उसको भी हमने कवर किया है। प्लस में अगर कुछ मॉडिफिकेशन आता है न्यू सिलेबस में, उसको भी हम देखने की कोशिश करेंगे। तो आज के क्लास में we will also try to push to the new topic that is called steps of research, और उसके अंदर आपको 8 स्टेप ऑफ research देखने को मिलेंगे, उसको भी हम धीरे-धीरे कवर करने की कोशिश करेंगे। So let's have a look. हम देखेंगे steps of research को। पहले, पहले हम types of research को थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। Let's have a look on the types of research.
मैं चाहती हूँ कि जब भी आप research के टाइप्स पढ़ें तो उसको एक वर्ड में आप याद करें, ना कि पूरे सेंटेंस आप दोहराएं, पूरा नोट्स आप खोलें, एक एक वर्ड में आप इसको याद करें। तो हम स्टार्ट से क्या कर रहे हैं, we are going to cover the all types of research in short. In short में we are going to cover. और मैं आपसे ये कहना चाहूंगी, please open your copies, books, जहां पे भी आप नोट्स बना रहे हैं, ताकि आप उसको फर्दर क्या कर सकते हैं, अपडेट करें। So let's begin one by one, एक एक करके हम स्टार्ट करने वाले हैं। तो पहला जो टाइप है, पहला टाइप हम देखेंगे वो है आपका, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि सारे टाइप्स हमें पढ़ना है, बट हमें शॉर्ट में कैसे पढ़ना है, जल्दी जल्दी रिवाइज कैसे करना है, we are moving into that. So पहला टाइप है वो है आपका fundamental research, pure research, basic research. Start हम कर रहे हैं फंडामेंटल, बेसिक, जिसे हम प्योर भी कहते हैं, प्योर research. और इसके कैरेक्टरिस्टिक क्या है, कैसे हम इसको पहचानें, तो यहाँ पे आप जब भी देखोगे, यहाँ पे मेन चीज होता है कि यहाँ पे हर चीज की थियरी के आधार पे हम स्टडी करते हैं। थियरी जनरलाइज्ड एक व्यू रहता है हमारे सामने, तो थियरी के आधार पे जनरलाइज्ड जनरलाइजेशन करने की हम कोशिश करते हैं, that is fundamental research. आप research के शुरुआत में आप जो भी चीजें पढ़ते हो तो यहाँ पे आप किसी चीज के थियरी के आधार पे आप पढ़ते हो, साइंटिफिक रहता है, जनरलाइज करने की कोशिश करते हैं। दूसरा जो आता है आपका अप्लाइड research. अप्लाइड research में आप क्या करते हो, अप्लाइड research में मैंने आपको कल बताया था एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल्स के फॉर्म में मैंने आपको बताया था कि जब आप न्यू एजुकेशन पॉलिसी में अप्लाइड की बात करोगे तो आप लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन की बात करते हो, कोई पूरा करिकुलम, कोई पूरा आप कोर्स ही चेंज कर देते हो। और एक्शन research क्या होता है, शॉर्ट टर्म होता है। तो जब हम अप्लाइड research की बात करते हैं, applied research is all about the problem solving, problem solving ये हो जाता है, प्रैक्टिकल हो जाता है, प्रैक्टिकल सॉल्यूशन के आधार पे हो जाता है। और यहाँ पे जब हम बात करते हैं प्रैक्टिकल प्रॉब्लम सॉल्विंग, ये सारी चीजें आपको अप्लाइड research में देखने को मिलती है। जो नेक्स्ट टाइप हमें, हमने डिस्कशन किया था, क्योंकि अप्लाइड के जस्ट नीचे आपके आते हैं action research. Action research, action research की जो प्रॉब्लम सॉल्विंग होती है वो थोड़ी सी टेम्पररी बेसिस पे होती है, शॉर्ट टर्म के लिए होती है। बट ये जो होता है वो क्या होता है, लॉन्ग टर्म के आधार पे होता है। ये क्या होता है, टेम्पररी सॉल्यूशन के आधार पे होता है, टेम्पररी सॉल्यूशन। और ये भी कैसा होता है, इट्स अ प्रैक्टिकल, ये प्रैक्टिकल टेम्पररी सॉल्यूशन के आधार पे होता है। जहां पे हम क्या करते हैं, इंप्रूवमेंट करने के चांसेस जहां पे रहते हैं वहां पे हम एक्शन research का यूज करते हैं। फिर उसके बाद आपका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आ जाता है वो है एक्सपेरिमेंटल research.
एक्सपेरिमेंटल research. और यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे हम वेरिएबल का मैनिपुलेशन करते हैं। तो यहाँ पे मैनिपुलेशन वर्ड आ जाएगा। मैनिपुलेशन, मैनिपुलेशन किसका, इंडिपेंडेंट वेरिएबल का। और यहाँ पे जब आप देखोगे, यहाँ पे मेन चीज होता है कि सारी चीजें हमने क्या ली है, रैंडम सिलेक्शन किया है। रैंडम सिलेक्शन, लैब, ये सारी सेटिंग में आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। तो ये एक्सपेरिमेंटल research के मेन फीचर हैं। फिर उसके बाद आपका आ जाता है historical, historical one. Historical research के क्या-क्या फीचर होते हैं, क्योंकि यहाँ से भी आपके क्वेश्चन बनते हैं। तो हिस्टोरिकल research में आप जब देखोगे तो हिस्टोरिकल research में वर्ड है हिस्ट्री, यानी कि हम क्या करते हैं, पास्ट की स्टडी करते हैं और पास्ट के प्रोसेस को फिर से हम रिकंस्ट्रक्ट करते हैं, रिकंस्ट्रक्ट करते हैं पास्ट के प्रोसेस को। और जब हम रिकंस्ट्रक्ट करते हैं तो ये कैसा research हो जाता है, it's a qualitative in nature. ये हो गया हमारा। अब हम थोड़ा नेक्स्ट बढ़ते हैं, क्योंकि हिस्टोरिकल research से ही मिलता जुलता एक वर्ड और है, ex post facto. Ex post facto research. और इसके इंपॉर्टेंट फीचर क्या होते हैं, यानी कि हमने क्या किया, हमने किसी प्रेजेंट घटना के आधार पे पास्ट की स्टडी की। तो हम पास्ट की स्टडी करते हैं किसी प्रेजेंट घटना के आधार पे, तो we study the past based upon the present event. और ये भी कैसा हो जाता है, ये भी आपका क्वालिटेटिव इन नेचर हो जाता है। So it's also a qualitative in nature. तो ये इंपॉर्टेंट research के टाइप्स है जिसको हमने ऑलरेडी डिस्कशन कर लिया था। फिर उसके बाद कल हमने आपको शॉर्ट में बताया था इथनोग्राफिक research, इथनोग्राफिक research. और इसमें हम क्या करते हैं, किसी पर्टिकुलर इथनिक कम्युनिटी के बारे में स्टडी करते हैं। तो study of particular ethnic tribes, उनके कल्चर के बारे में स्टडी, उनके लाइफ स्टाइल के बारे में स्टडी, फूड स्टाइल के बारे में स्टडी को हम क्या कहते हैं, इथनोग्राफिक research. फिर उसके बाद जो नेक्स्ट टाइप आता है वो है आपका grounded theory, grounded research. Grounded research in the sense कि आप क्या करते हो, किसी डेटा को कलेक्ट करके आप क्या करते हो, थियरी की तरफ जाते हो। जनरली हमारे पास क्या रहता है, थियरी रहता है और उसके आधार पे हम डेटा कलेक्शन करने जाते हैं। बट यहाँ पे हम शुरुआत कैसे करते हैं, डेटा कलेक्शन से, और उसके आधार पे हम एक नई थियरी बनाते हैं। तो जब हम ग्राउंडेड research की बात करते हैं, grounded research it's just like कि we start from the data and then we move to the theory. So data से हम थियरी की तरफ बढ़ते हैं, और क्योंकि हम ड-, डायरेक्ट कहाँ से बढ़ रहे हैं, डेटा कलेक्ट करने के लिए ऑफकोर्स हमें ग्राउंड पे जाना होगा। तो एक तरीके से हम क्या कहते हैं इसे, it's a bottom up approach, it's a bottom up approach, जहां पे आप स्टार्ट ही कहाँ से कर रहे हो, डेटा कलेक्शन से कर रहे हो। फिर उसके बाद हमने पढ़ा था क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव, क्वालिटेटिव research और फिर उसके बाद हमने स्टडी किया था क्वांटिटेटिव research, और कहानी हमने यहीं से स्टार्ट की थी, क्वालिटेटिव research क्या होता है, क्वांटिटेटिव research क्या होता है। तो जब हम इसको एक वर्ड में डिफाइन करने चाहें तो जब हम क्वालिटी की बात करते हैं तो हम जनरली यहाँ पे हमारा जो मेन फोकस रहता है वो एक किसी क्वालिटी वैसे चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान रहता है जो कि फोकस्ड हो। जैसे मान लीजिए केस स्टडी, तो यहाँ पे जनरली हम फोकस्ड research करते हैं और एक ब्रॉडर पिक्चर लाने की कोशिश करते हैं। इसमें आपकी केस स्टडी बाकी सारे चीजें आ जाते हैं। फिर उसके बाद आपकी क्वांटिटेटिव research आते हैं। यहाँ पे हम फैक्ट्स के आधार पे स्टडी करते हैं, हर चीजों को न्यूमेरिकल वे में डालने की कोशिश करते हैं। तो नंबर, फैक्ट्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो किसी भी फेनोमेना को अगर हम नंबर के फॉर्म में रहते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, क्वांटिटेटिव research. यहाँ पे, यहाँ पे आपकी क्या हो जाती है, यहाँ पे आप कोई भी चीज जब आप क्वालिटेटिव में जाते हो तो यहाँ पे आप कोशिश करते हो, क्योंकि हर चीज के बारे में ब्रॉड स्टडी करते हो, तो आप knowledge को बढ़ाने के लिए यहाँ पे कोशिश करते हो, तो इट इंक्रीज योर knowledge, ये knowledge आपकी इंक्रीज करता है। बट जब हम क्वांटिटेटिव की बात करते हैं, हर चीज को फैक्ट्स के आधार पे नंबर के हिसाब से आप रखते हो, इट मीन्स कि इससे हमारी क्या होती है, थियरी बिल्डिंग होती है। तो it helps in the theory building, ये हमारी थियरी बिल्डिंग में मदद करती है, जनरलाइजेशन में मदद करती है, क्योंकि आपने हर आंकड़े, हर चीज को आपने आंकड़ों के फॉर्म में रखा। फिर उसके बाद एक और आता है, वो है आपका एम्पिरिकल research. एम्पिरिकल research यानी कि आपने जो भी चीजें आपने research के फॉर्म में रखी वो कैसे रखी, ऑब्जर्वेशन के आधार पे, ऑब्जर्वेशन, एक्सपीरियंस, इन सब के आधार पे आपने अनुभव के आधार पे सारी चीजों को रखा। अब मैं इन सबको हिंदी वाले बच्चे कंफ्यूज मत करना, मैं सारी चीजों को हिंदी में भी एक बार बताऊंगी। पहले इसको आप समझिए जो मैं बता रही हूँ, एक बार करके मैं सारी चीजों को हिंदी में भी रिपीट करूंगी। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, एम्पिरिकल research में आप ऑब्जर्वेशन के आधार पे रियल लाइफ सिचुएशन को आप डील करते हो, जैसा आपने फील किया, जैसा आपने ऑब्जर्व किया, उसको आप रखते हो, दैट इज कॉल्ड अनुभवजनक अनुसंधान। फिर उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा research आ जाता है वो क्या है, एक्सप्लोरेटरी। एक्सप्लोरेटरी, डिस्क्रिप्टिव और एक्सप्लेनेटरी को हम एक साथ लेंगे। अभी जो है, अभी जो हम स्टडी करने वाले हैं एम्पिरिकल के साथ साथ एक और टाइप है, that is called field research. Field research, field research के बारे में हमने कल स्टडी की थी कि यहाँ पे हम क्या करते हैं, नेचुरल सेटिंग में जाकर के स्टडी करते हैं, वहां पे मैनिपुलेशन के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। तो it's based upon the natural setting, there is the less chances to manipulate the variable, control the variable. So ये सारी चीजें हम नेचुरल सेटिंग में करते हैं और सारे वेरिएबल्स यहाँ पे चांसेस होते हैं कि एक्स्ट्रानियस वेरिएबल आपको बार-बार क्या करे, आपके research को प्रभावित करे, तो ये नेचुरल सेटिंग में होता है।
फिर उसके बाद जो नेक्स्ट टाइप जिसके बारे में हम स्टडी करने वाले हैं that is called, that is called field research के बाद जो हम स्टडी करने वाले हैं that is called cross sectional और लॉन्गिट्यूडनल। कल भी हमने इसके बारे में डिस्कस किया था, but let's have a gist. Cross sectional, cross sectional research और फिर आपका आ जाता है लॉन्गिट्यूडनल research. लॉन्गिट्यूडनल research यानी कि जब हम लॉन्गिट्यूडनल के बारे में बात करते हैं तो आपके सैंपल एक होते हैं। सैंपल किसी पर्टिकुलर सैंपल को लेकर के आप उसको लॉन्ग टर्म तक स्टडी कर रहे हो, लंबे समय तक स्टडी कर रहे हो। सैंपल सेम है बट आपकी सेम सैंपल को आप स्टडी कर रहे हो for a long time, that is called longitudinal. यानी कि एक ही सैंपल है और उस सैंपल को different different point of time पे आप क्या करो, स्टडी करो, that is called longitudinal. फिर उसके बाद आ जाता है आपका क्रॉस सेक्शनल, यानी कि सैंपल डिफरेंट है बट यहाँ पे आप टाइम जो है एक टाइम पे आप डिफरेंट डिफरेंट सैंपल लेकर के स्टडी करो, that is called cross sectional. तो ये है आपका क्रॉस सेक्शनल और उसके बीच में लॉन्गिट्यूडनल के बीच में, दोनों के बीच में अंतर हो जाता है। फिर उसके बाद मैंने आपको बताया था कल ट्रायंगुलेशन, ट्रायंगुलेशन research, जिसमें more than two, more than two method you are using in the research. So यहाँ पे मोर देन टू अगर मेथड आप यूज करते हो एक ही research में, that is called triangulation, क्योंकि ये जो वर्ड है ट्रायंगल, थ्री साइड, तो it's a more than two, तो इसका मतलब क्या है कि हम ट्रायंगुलेशन मेथड का यूज कर रहे हैं। मोर देन टू आप four five six seven eight nine ten कितने भी मेथड यूज कर लोगे, that is come under the triangulation. फिर उसके बाद एक आता है मिक्स्ड मेथड। मिक्स्ड मेथड में क्या होता है, मिक्स्ड मेथड में we will use qualitative and quantitative both. तो यहाँ पे क्वांटिटेटिव प्लस क्वालिटेटिव दोनों यूज होता है। और हिंदी मीडियम वाले बच्चे please, uh, wait for a second, we will explain it again one by one. फिर उसके बाद आ जाता है आपका डिस्क्रिप्टिव, एक एक करके हम स्टडी करें। डिस्क्रिप्टिव कल मैंने आपको बताया था। दूसरा आ जाता है एक्सप्लोरेटरी, एक्सप्लोरेटरी, और फिर उसके बाद आ जाता है एक्सप्लेनेटरी, एक्सप्लेनेटरी। जब हम एक्सप्लोरेटरी की बात करते हैं तो आप कुछ नया ढूँढने की कोशिश करते हो कि यानी कि जो एग्जिस्टिंग लिटरेचर है उसमें क्या नया है। तो यहाँ पे आप जो आंसर देते हो एक्सप्लोरेटरी में व्हाट और हाउ का आंसर देते हो। जब आप व्हाट और हाउ का आंसर देते हो it is more based upon the qualitative, ये क्वालिटेटिव के आधार पे होता है, क्वालिटेटिव research हो जाता है। तो जब भी हम बात करते हैं एक्सप्लोरेटरी research की, exploratory research is more based upon the qualitative approach. जब हम डिस्क्रिप्टिव की बात करते हैं इट्स ऑल्सो एक्सप्लेन व्हाट, और जो व्हाट होता है उसको आप एज इट इज रखते हो, यहाँ पे मैनिपुलेशन नहीं करते हो। तो you explain what as it is you found.
ठीक है, तो ये बोथ क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव हो सकता है, depend upon what kind of literature you are referring to. फिर उसके बाद आ जाता है एक्सप्लेनेटरी। एक्सप्लेनेटरी जो है ये वाई का आंसर देता है, वाई का आंसर देता है, ये कॉज बताता है हर चीज के पीछे क्या कारण है, तो ये है आपका एक्सप्लेनेटरी। फिर उसके बाद जो नेक्स्ट टाइप हमें पढ़ना है, नेक्स्ट टाइप जो हम देख रहे थे वो है आपका एनालिटिकल research, यानी कि एक्सप्लेनेटरी को ही हम क्या कहते हैं, एनालिटिकल वन, एनालिटिकल research. तो ये सारी चीजें आप देख, हमने ऑलरेडी देख लिया था और इसको मैंने जस्ट अ समरी के रूप में बताया। फिर उसके बाद जो नेक्स्ट टाइप है वो है आपका correlation. Correlation, correlation research. Correlation research में दो टाइप आ जाते हैं, एक है पॉजिटिव कोरिलेशन और दूसरा है निगेटिव कोरिलेशन। कोरिलेशन ये जो वर्ड है इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है सहसंबंध। आप दो वेरिएबल के बीच में, आप इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट वेरिएबल के बीच में रिलेशन देखने की फाइन बात करते हो कि कैसा रिलेशन है। जब ये रिलेशन दोनों एक डायरेक्शन में बढ़ रहे हैं, चाहे वो आगे दोनों एक साथ बढ़ रहे हैं, एक ही पैटर्न में शो कर रहे हैं, that is called positive correlation. But for example एक आगे दूसरा नीचे पीछे और दूसरा नीचे दूस-, एक ऊपर बढ़ रहा है, that is called negative correlation. फिर उसके बाद जो नेक्स्ट आता है वो है आपका रिग्रेशन। रिग्रेशन, रिग्रेशन में आप क्या करते हो, यहाँ पे आपने रिलेशन ढूंढा कि क्या रिलेशन है। अब ये रिलेशन कैसे है, हाउ इट इज रिलेटेड, इसका जब आंसर देते हो that will come into the regression. और रिग्रेशन में आप देखते हो, रिग्रेशन के बाद आपका जो नेक्स्ट मेथड आता है वो है आपका क्वासी एक्सपेरिमेंटल। जब मैंने आपको एक्सपेरिमेंटल बताया था तो वहां पे हमको बताया था कि ये भी it just like a experimental, but experimental में जो हमारा सैंपल होता है वो रैंडम होता है, बट यहाँ पे जो हमने सैंपल लिया है that is non random, non random. और हम क्या करते हैं वहां पे लैब में लेते हैं एक्सपेरिमेंटल में, यहाँ पे हम नेचुरल सेटिंग में लेते हैं। तो ये नॉन रैंडम और नेचुरल सेटिंग में होने की वजह से ये आपको लगता भले ही है कि एक्सपेरिमेंटल है, बट क्योंकि ये दोनों फैक्टर इसमें आ जाते हैं तो ये क्वासी हो जाता है, ये अर्ध हो जाता है, झूठा हो जाता है, एक्सपेरिमेंटल की तरह सिर्फ दिखता है बट वो एक्सपेरिमेंटल नहीं है। फिर उसके बाद जो नेक्स्ट टाइप है वो है इंडक्टिव और deductive. Inductive, deductive. Inductive, the word I for individual. Individual यानी कि आप क्या करते हो, किसी पर्टिकुलर से, इंडिविजुअल यानी पर्टिकुलर से आप जनरल की तरफ जाते हो, you move from particular to general. और डिडक्टिव में ठीक इसके अपोजिट होता है, यहाँ पे हम क्या करते हैं, जनरल से पर्टिकुलर की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। तो ये आपका अंतर है इंडक्टिव और डिडक्टिव में। फिर जो नेक्स्ट टाइप ये है वो है cohort, cohort research. Cohort research में क्या होता है, कोहर्ट इन द सेंस कि आप क्या करते हो, आप नॉन एक्सपेरिमेंटल किसी ग्रुप के बारे में स्टडी करते हो, तो you study the group in a non experimental way, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं कोहर्ट, और ये generally it is used in a medical field. Medical field में जब हम नॉन एक्सपेरिमेंटल ग्रुप को लेकर के स्टडी करते हैं, that is called, that is called cohort research, ठीक है। ये कोहर्ट research कहलाता है। इसके बाद, इसके बाद आई थिंक इतना ही हमने डिस्कशन किया था, इंडक्टिव, डिडक्टिव, ये सारे चीजें हमने डिस्कस किया। अब जो भी हमने डिस्कस किया थोड़ा सा इसको हम हिंदी में देख लेते हैं। हिंदी में हमने क्या डिस्कशन किया था, लेट्स हैव अ लुक। देखिए हम स्टार्ट कहाँ से कर रहे हैं, हम स्टार्ट कर रहे हैं फंडामेंटल research से, और फंडामेंटल research, बेसिक research, इसको हम हिंदी में कहते हैं, इसको हम हिंदी में कहते हैं मौलिक अनुसंधान। मौलिक अन-, अनुसंधान में हम क्या करते हैं, किसी सिद्धांत के से हम क्या करते हैं, सिद्धांत से सामान्यीकरण की तरफ जाते हैं। हमारे पास सिद्धांत और सामान्यीकरण करने की बात करते हैं। Let me also draw in Hindi. तो यहाँ पे हमारे पास सिद्धांत है और हम सामान्यीकरण करने की बात करते हैं, ठीक है। एक बार आप मात्रा चेक कर लेना, सामान्यीकरण की तरफ हम जाते हैं। फिर उसके बाद इसको हम क्या कहते हैं, इसी को हम कहते हैं मौलिक अनुसंधान, इसको हम कहते हैं मौलिक अनुसंधान, ठीक है। research को आप समझ लो कि ये अनुसंधान है। दूसरा जो वर्ड आप देख रहे हो that is called applied. Applied को वर्ड हिंदी में हम इसको कहते हैं प्रायोगिक, यानी कि हमने क्या किया, इसका प्रयोग किया, इसको हम कहते हैं प्रायोगिक अनुसंधान। प्रायोगिक अनुसंधान क्या होता है, ये आपके प्रॉब्लम को सॉल्व करने में मदद करता है, यानी कि ये क्या करता है, समाधान संबंधित होता है, समाधान संबंधित होता है। और प्लस में ये क्या होता है, प्रैक्टिकल होता है। तो ये जनरली ये व्यवहारिक होता है, और जो व्यवहारिक संबंध समाधान होता है वो लॉन्ग टर्म यानी लंबे समय तक के लिए होता है। फिर उसके बाद आपका जो नेक्स्ट है वो है एक्शन research, यानी कि इसको हिंदी में कहते हैं क्रियान्वित, क्रियान्वित अनुसंधान, क्रियान्वित अनुसंधान। और इसमें जो सॉल्यूशन मिलता है हमें टेम्पररी, यानी कि अल्पकालिक, यानी कि अल्प समय तक के मिलता है, अस्थाई, अस्थाई सॉल्यूशन की हम यहाँ पे बात करते हैं। और ऑफकोर्स यहाँ पे भी जो सॉल्यूशन मिलता है वो व्यवहारिक होता है। एक्सपेरिमेंटल को हम हिंदी में कहते हैं प्रायोगिक, ठीक है, अप्लाइड। और यहाँ पे एक्सपेरिमेंटल को द शुद्ध हिंदी, शुद्ध हिंदी में आप देखोगे जो वर्ड है एक्सपेरिमेंटल के लिए वो है प्रायोगिक, प्रयोग ही कहते हैं, ठीक है, इसको कहते हैं प्रायोगिक।
इसी वजह से थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जाता है जब आप research को एकदम शुद्ध हिंदी में पढ़ते हो, क्योंकि ये वर्ड अप्लाइड भी प्रायोगिक है यहाँ पे भी, बट इसका कंक्रीट आप एक बार जरूर जा करके के वी एस मदान की बुक में देख लेना, इसको हिंदी में, शुद्ध हिंदी में क्या कहते हैं, मुझे लगता है इसको अलग कहते हैं, तो एक बार जरूर चेक कर लेना। और यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो मैनिपुलेशन होता है, यानी कि मैनिपुलेशन का मतलब क्या होता है कि आप क्या करते हो, देयर इज अ चांसेस कि आप नियंत्रण करने की कोशिश करते हो, बढ़ाना घटाना, तो आप नियंत्रण करने की कोशिश करते हो इंडिपेंडेंट वेरिएबल को, यानी स्वतंत्र वेरिएबल, यानी स्वतंत्र मान को, चर को। और यहाँ पे जो सिलेक्शन होता है वो क्या होता है, रैंडम होता है, यानी कि आप अपने हिसाब से चीजों को चुनते हो। फिर उस, सॉरी, ये आप अपने हिसाब से नहीं, इसको कहते हैं नॉन रैंडम। रैंडम का मतलब क्या होता है कि आपका उस पर कोई बस नहीं, आपने चुन लिया और सबकी इक्वल चांसेस है चुनने की, उसको कहते हैं रैंडम। एग्जैक्टली मुझे हिंदी नहीं पता चल रहा है रैंडम को हिंदी में क्या कहते हैं, एक बार आप जरूर देख लेना, ठीक है। फिर उसके बाद जो नेक्स्ट आता है वो है आपका हिस्टोरिकल। हिस्टोरिकल को हिंदी में कहते हैं ऐतिहासिक, ऐतिहासिक अनुसंधान। और यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे हम रिकंस्ट्रक्ट करने की कोशिश करते हैं, रिकंस्ट्रक्ट द पास्ट, यानी कि जो भी, जो भी हमारे क्या बोलते हैं उसको, भूत है, ठीक है, पास्ट यानी कि जो भी इतिहास है उसको हम पुनर्निर्माण करने की कोशिश करते हैं, ठीक है, पुनर्निर्माण करने की कोशिश करते हैं। एक बार आप चेक कर लेना कैसे लिखते हैं पुनर्निर्माण। और उसके बाद आप गुणात्मक अनुसंधान है, क्योंकि आप अपने हिसाब से करते हो तो इसको हम कहते हैं गुणात्मक अनुसंधान, ठीक है। अब देखिए हमारा जो नेक्स्ट है वो है ex post facto. Ex post facto को हिंदी में भी एक्स पोस्ट फैक्टो ही कहते हैं। इसका मुझे एग्जैक्ट हिंदी नहीं पता है, आप जाकर के एक बार जरूर चेक कर लोगे और उसको अपने नोट्स में लिख लोगे। और यहाँ पे क्या होता है, हम क्या करते हैं, प्रेजेंट के हिसाब से, वर्तमान के हिसाब से हम जाकर के भूत की स्टडी करते हैं, और ये भी क्या है, गुणात्मक है। फिर उसके बाद आ जाते हैं इथनोग्राफिक। इथनोग्राफिक को हिंदी में कहते हैं नृवंश, नृ जातिगत अनुसंधान या फिर नृवंशीय अनुसंधान। यहाँ पे किसी भी एक जाति, ट्राइब्स या इससे रिलेटेड आप स्टडी करके उनके कल्चर, संस्कृति, इनके बारे में आप पता करते हो। ग्राउंडेड research, इसको हिंदी में हम क्या कहते हैं, इसको हम हिंदी में कहते हैं आधारित, या फिर एग्जैक्टली आप हिंदी चेक कर लेना, इसको कहते हैं आधारित अनुसंधान, ठीक है। आधार के आधार पे, आधार के हिसाब से आप क्या करते हो, चेक करते हो, और फॉर डेटा के हिसाब से आप थियरी की तरफ जाते हो। और यहाँ पे आपने क्या किया, यहाँ से आप निचले स्तर से आप ऊपर की तरफ बढ़े, यानी कि डेटा के आधार पे आप थियरी की तरफ बढ़े, तो इसी को हम कहते हैं सिद्धांत की तरफ बढ़े, तो इसी को हम कहते हैं ग्राउंडेड थियरी। क्वालिटेटिव research के बारे में आपको पता है, इसको हम कहते हैं गुणवत्ता अनुसंधान, गुणात्मक।
गुणात्मक अनुसंधान। और यहाँ पे हम क्या करते हैं, किसी चीज के बारे में फोकस स्टडी करते हैं, फोकस्ड होकर के स्टडी करना, व्यापक रूप से स्टडी करना, दैट इज कॉल्ड व्यापक वृहद स्टडी। इसमें आपकी नॉलेज बढ़ने के चांसेस ज्यादा देखने को मिलते हैं। क्वांटिटेटिव यानी कि ये क्या है, मात्रात्मक, मात्रात्मक अनुसंधान। और यहाँ पे आप क्या करते हो, हर चीज की फैक्ट्स देखने की कोशिश करते हो, तथ्य, नंबर और उसके आधार पे आप थियरी उसके आधार पे बिल्ड करने की कोशिश करते हो। एम्पिरिकल research यानी कि यहाँ पे हम अन्वेषण करते हैं, जो भी चीज हमने देखा उसके आधार पे हमने क्या किया, उसके आधार पे हमने ऑब्जर्व करके वहां पे लिखा। तो हर चीज क्या होती है, आपके अन्वेषण, आपके अनुभव, सॉरी इसको कहते हैं अनुभवजनक, सॉरी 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 इसको हिंदी में कहते हैं एनालिटिक को आई थिंक अन्वेषण कहते हैं, इसको हम कहते हैं अनुभवजनक। आपके अनुभव, आपके एक्सपीरियंस उस पे आधारित होता है ये आपका एम्पिरिकल research. और फिर उसके बाद आता है आपका फील्ड research, यानी कि आप फील्ड में जाकर के स्टडी करते हो। यहाँ पे किसी नेचुरल सेटिंग में, प्राकृतिक सेटिंग में जाकर के आपने क्या किया, स्टडी किया। और यहाँ पे जो बाह्य चीजें होती हैं, बाह्य चर्य होती हैं, एक्स्ट्रा वेरिएबल का जो होता है ज्यादा प्रभाव आपको देखने को मिलता है। <clears throat> फिर उसके बाद जो नेक्स्ट आ जाता है वो है आपका क्रॉस सेक्शनल। क्रॉस सेक्शनल को हिंदी में क्रॉस सेक्शनल भी कहते हैं, इसका मुझे एग्जैक्ट हिंदी नहीं पता है। यहाँ पे आपने क्या किया, यहाँ पे आपने एक ही समय पे भिन्न भिन्न सैंपल्स को यूज करके आपने स्टडी किया, that is called cross sectional. Longitudinal को आई थिंक अनुदैर्ध्य ऐसे कुछ होता है, लॉन्गिट्यूडनल वेव, क्योंकि हम लोग फिजिक्स में पढ़े हैं तो उसका हिंदी होता है अनुदैर्ध्य तरंग, बट यहाँ पे लॉन्गिट्यूडनल research है तो इसको आई थिंक हिंदी में कहते हैं अनुदैर्ध्य अनुसंधान। तो यहाँ पे जो सैंपल होता है वो एक ही होता है, किसी एक सैंपल के आधार पे आपने क्या किया, विभिन्न सम, विभिन्न समय पे एक ही जनसंख्या के बारे में जब स्टडी करते हो, that is called longitudinal. Triangulation method, ये जो वर्ड है इसको हम आई थिंक हिंदी में कहते हैं ट्रायंगुलेशन को, ट्रायंगुलेशन कहते हैं क्या exactly, let me check. Triangulation को हम कहते हैं त्रिकोणीयकरण, त्रिकोणीयकरण, ठीक है। और जो इंग्लिश मीडियम के बच्चे हैं इस पार्ट को स्किप कर सकते हैं, you can easily skip, uh, skip it. और तो यहाँ पे, यहाँ पे आप अलग-अलग मेथड का आप यूज करते हो, दो से ज्यादा अगर आप विधि का यूज करते हो that is called triangulation. Mixed को हिंदी में हम कहते हैं मिश्रित विधि। यहाँ पे आप गुणात्मक के साथ-साथ मात्रात्मक दोनों एक साथ यूज करते हो। डिस्क्रिप्टिव को हम कहते हैं वर्णनात्मक, आप वर्णन करते हो जो जैसा है वैसे। एक्सप्लोरेटरी का मतलब होता है खोजबीन, खोजबीन से संबंधित। और यहाँ पे आप क्या करते हो, यहाँ पे आप व्हाट और हाउ का आंसर देते हो। एक्सप्लेनेटरी का मतलब होता है विश्लेषण, विश्लेषण करना, और यहाँ पे आप क्यों का आंसर देते हो, क्यों हुआ, कैसे हुआ, इस, इसके बारे में आप आंसर ढूंढते हो। फिर उसके बाद जो नेक्स्ट हम डिस्कशन कर रहे थे वो है कोरिलेशन। कोरिलेशन में हम सह संबंध स्थापित करने की बात कर रहे थे। दो वेरिएबल, दो चर के बीच में क्या संबंध है उसके हिसाब से हमारी पॉजिटिव और निगेटिव के बारे में अंडरस्टैंडिंग होती है। और फिर उसके बाद आ जाता है रिग्रेशन। रिग्रेशन को हिंदी में हम कहते हैं रिग्रेशन, एक बार आप जरूर चेक कर लेना इसको एग्जैक्ट हिंदी में क्या कहते हैं। दूसरा आता है आपका क्वासी एक्सपेरिमेंटल, यानी कि इसको हम क्या कहते हैं, गलत प्रयोग या फिर जो भी है प्रायोगिक गलत प्रयोग विधि। क्वासी का मतलब क्या होता है, just like a, it's act acting as a गलत फॉल्स के रूप में। तो यहाँ पे जो सैंपल होता है वो नॉन रैंडम होता है कि आप अपने कन्वीनियंस के हिसाब से चूज करते हो, और यहाँ पे आप किसी प्राकृतिक सेटिंग में जाकर के चीजों को इस्तेमाल करते हो। फिर उसके बाद हमने पढ़ा इंडक्टिव और डिडक्टिव। इंडक्टिव अनुसंधान और डिडक्टिव अनुसंधान किसी आप सामान्य चीज विशिष्ट घटना से, इंडिविजुअल स्पेसिफिक से आप सामान्य की तरफ बढ़ते हो, और सामान्य चीजें से जब आप विशिष्ट की तरफ बढ़ते हो वो क्या हो जाता है, वो है आपका डिडक्टिव। ठीक है, वो है आपका डिडक्टिव। फिर उसके बाद आपका आ जाता है कोहर्ट। कोहर्ट को हिंदी में कहते हैं कोहर्ट ही, और ये आपकी मेडिकल क्षेत्र में या फिर डॉक्टरल क्षेत्र में आपका जनरली यूज होता है। तो इस तरीके से हमने सारे टाइप्स के बारे में स्टडी की। अब जो है, अब हम क्या डिस्कशन करने वाले हैं वो है आपका steps of research. Step of research is a very important topic, जहां से आपके जिस, जिसके बारे में अगर हम डेप्थ में बात करने लगे तो हर स्टेप में एक टॉपिक बन सकता है। जैसे आपका research प्रॉब्लम क्या है, ये एक अपना एक अलग टॉपिक बन सकता है। लिटरेचर रिव्यू क्या है, ये एक अलग टॉपिक बन सकता है। हाइपोथेसिस क्या होता है, ये एक अलग टॉपिक बन सकता है कि हाइपोथेसिस में आप देखोगे type one error, type two error, null hypothesis, ये सारी चीज़ें हम डिस्कशन करेंगे। फिर उसके बाद डिज़ाइन कैसे बनाना चाहिए, डिज़ाइन के आपको अलग स्ट्रक्चर दिए रहेंगे सी आर कोठारी के बुक में, अलग-अलग तरह के डिज़ाइन होते हैं। फिर उसके बाद आप डेटा कलेक्शन जाते हो, different different types of data collection, survey method, ये सारे हम देखेंगे। प्लस में फिर उसके बाद आप क्या करते हो, sampling, types of sampling, sampling से भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं कि सैम्पलिंग के कौन-कौन से, और यहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा पूछने के चांसेस हैं क्योंकि इस बार सैम्पलिंग से ही क्वेश्चन पूछे गए थे कि आपको बताना है कि स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग क्या होता है, स्नोबॉल सैम्पलिंग क्या होता है। स्नोबॉल सैम्पलिंग से बार-बार आपके क्वेश्चन आ जाते हैं। फिर उसके बाद आप क्या करते हो, you will data analysis. Data analysis में भी आपको अलग-अलग टूल्स, एसपीएसएस मॉडल, ढेर सारे आपको तरीके बताए गए हैं जिसके वजह से आप डेटा एनालिसिस करते हो और डेटा का इंटरप्रिटेशन करते हो। और लास्ट में आप क्या करते हो, you will go through the report writing. और रिपोर्ट राइटिंग करने की भी एक कला है और इसी वजह से रिपोर्ट राइटिंग एक लास्ट में आपको दिया गया है एज अ सिलेबस के फॉर्म में कि जब आपने पूरे research को लिख लिया है, कर लिया है, तो उसको किस तरीके से लोगों के सामने प्रस्तुत करना है ताकि आपकी research जो है वो वेस्ट ना हो, रिपोर्ट राइटिंग कैसे हम लिखें, इसकी एक अलग से आपको सिलेबस में दे रखा है। So what we do in the next class, we will go, we will start with the first step of the research कि हम जब बात करते हैं प्रॉब्लम कैसे फॉर्मुलेट करना है, क्योंकि यहाँ पे जब आप research प्रपोजल के बारे में, क्योंकि जस्ट आप नेट के नेट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो, तो of course you are also thinking about the PhD, तो वहाँ पे आपको कौन से टॉपिक में आपका इंटरेस्ट है, कहाँ कैसे आप फाइंड करोगे research प्रॉब्लम को, कैसे आप आइडेंटिफाई करोगे कि क्या है मेरा इंटरेस्ट, वो जो है बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और research प्रॉब्लम्स को फाइंड करना is the most important one. So next class में we will start with the first step of research, जहां पे हम research की फॉर्मुलेशन, ऑब्जेक्टिव, इन सब के बारे में देखेंगे। Till then what you have to do, you have to look into the steps of research through the C R Kothari book. Till then just keep studying the research methodology.